हेलो फ्रेंड्स, तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे capf ac 2023 के Paper 2 बुकलेट, ठीक है। तो आप सभी को पता होगी कि capf ac 2023 की Paper 2 बुकलेट जो हमारी है वो रिलीज़ हो चुकी है। तो इस वीडियो का रोड मैप ये रहने वाला है कि इस बुक में आपको क्या-क्या मिलता है और ये बुक आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। देन ये बुक मार्केट में जो कंटेंट अवेलेबल है उससे थोड़ा अलग किस प्रकार से है, एंड देन ये आपको कहाँ मिल सकती है, ये सारी चीज़ों पे हम डिटेल डिस्कशन करेंगे और थोड़ा सा एक ग्लिम्स भी देखेंगे कि बुक किस प्रकार की है। तो सबसे पहले तो आप ये देख लें कि इसमें एसे, Argument एंड रिपोर्ट ये तीनों आपको कवर्ड मिलता है। तो इसमें ग्रामर, कॉम्प्रिहेंशन, प्रीसे ये नहीं है, सिर्फ एसे, Argument, रिपोर्ट हमने कवर किया है। इसको हमने थीम वाइज अरेंज किया है, ठीक है। इसके अलावा 100 के अराउंड टॉपिक्स आपको देखने के लिए मिलते हैं। करंट इश्यूज़ हमने इसमें इंक्लूड किए हैं, एडिशनल करंट इश्यूज़ भी आपको इसमें देखने के लिए मिलेंगे, वो कैसे अभी हम बात करेंगे। This is the first edition, ये अबाउट मी, ठीक है। इसके अलावा कुणाल सर और अश्विन सर का एक ग्रेट कॉन्ट्रीब्यूशन है। तो दिस इज. सबसे पहले हम थोड़ा सा इंडेक्स देखते हैं। तो इंडेक्स अगर आप देखेंगे तो आपको ये दिखेगा कि इंडेक्स में जो टॉपिक्स हैं वो हमने थीम वाइज कवर किया है। वैसे अगर इसमें देखेंगे इस बुकलेट में आपको 10 थीम्स देखने के लिए मिल जाती है। वैसे हमने 12 टू 13 थीम्स को इसमें कवर किया है। कुछ थीम्स ऐसे हैं जिनके, अ, जो आर्टिकल्स थे वो कम थे तो हमने दूसरे थीम में उसे इंक्लूड कर दिया है, ठीक है। तो यानी टॉपिक्स कम नहीं हुए हैं, थीम हमने एक दो कम कर दी हैं। वैसे इसमें हमने 10 थीम्स कवर किए हैं और टॉपिक्स जितने इंपॉर्टेंट थे वो हमने इसमें कवर करने की कोशिश की है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसको हमने काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव रखने की कोशिश की रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए बिल्कुल बल्कि नहीं बनाई है। ये पूरी बुकलेट में आपको अराउंड 200 पेजेस में, वैसे ये बुकलेट आपको 230 के अराउंड पेजेस की दिख जाती है, तो इसमें 200 पेजेस का आपको कंटेंट देखने के लिए मिलता है। बाकी आप इंडेक्स ये सब, एंड देन हमने इसमें अराउंड 20 पेजेस का कंटेंट ये भी डाला है जो बिगनर्स को काफ़ी हेल्पफुल रहेगी कि एसे कैसे लिखते हैं, Argument कैसे लिखते हैं, इंटरलिंकिंग कैसे डेवलप करते हैं, इंट्रो में क्या आ सकता है, बॉडी में क्या आ सकता है, किस प्रकार का एसे आता है तो कैसे अप्रोच करते हैं, वो भी चीज़ हमने इसमें डाली है ताकि आप लोग को हेल्प हो सके। बाकी हमने कोशिश की है कि 200 पेजेस में, ताकि आप एक अच्छी रिवीजन कर पाएँ, 200 पेजेस में आप, हमने कोशिश की है कि 100 टॉपिक्स के अराउंड इसमें अच्छे से हम कवर कर पाएँ। आप देखेंगे कि जैसे थीम हमने इंटरनल सिक्योरिटी है तो उसमें जितने भी प्रोबेबल टॉपिक्स हो सकते हैं वो कवर करने की कोशिश की है। हमने इसमें करंट, कंटेम्प्रेरी और स्टैटिक्स तीनों ही एस्पेक्ट को कवर करने की कोशिश की है। आप देखेंगे Argument, रिपोर्ट, इन सभी में जितने करंट इश्यूज़ हैं, रिपोर्ट में जितने भी इंपॉर्टेंट है, जोशीमठ, वो Morbi bridge collapse, Poonch terror attack, Manipur violence, इन सभी को हमने कवर करने की कोशिश की है। बाकी ये टॉपिक्स आप देख सकते हैं, अभी मैं दिखाऊंगा कि टॉपिक को हमने किस तरह से कवर किया है। Border security, cyber warfare, insurgency, communal violence, terrorism, drone, policing power to CAPF, militancy, जितने भी हैं। और यहाँ तक कि हमने लास्ट 1-2 इयर्स के भी जो इंपॉर्टेंट है, जैसे हमने ये भी इसमें फोकस किया है कि internal security, international relation, women, इन सभी जो थीम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनमें ज़्यादा टॉपिक्स एलोकेट किए हैं ताकि आपको उससे हेल्प मिल पाए, ठीक है। बाकी इसमें करंट इश्यूज़ भी आपको देखने के लिए मिलेंगी, वो कैसे मिल सकती हैं।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी स्टूडेंट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो भी स्टूडेंट इसकी हार्ड कॉपी ले रहे हैं, ठीक है, hard copy that is not paper back कह सकते हैं, तो फ्री करंट अपडेट्स आपको इस बुकलेट की देखने के लिए मिल जाएंगी। आप इसको स्कैन कर सकते हैं और यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको पीडीएफ फॉर्मेट में जो इसकी अपडेट होगी वो भी ज़्यादा नहीं होगी, कोशिश हम करेंगे टेन टू ट्वेल्व आर्टिकल्स और आपको दिए जाएँ जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर argument and report point of view से, तो वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देखने के लिए मिल जाएंगी, ठीक है। तो आप इसको स्कैन कर सकते हैं, तो करंट अपडेट्स भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। स्टार्टिंग में देखेंगे, मैंने जैसा बताया ट्वेंटी पेजेस में हमने अराउंड ऐसे कैसे लिखते हैं, कैसे टाइटल को हम डिसेक्ट करते हैं या इंट्रोडक्शन में क्या क्या आ सकता है, बॉडी में क्या क्या आ सकता है, इन सभी एस्पेक्ट पर काम किया है। जो कि जो स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको लाइक बिगनर्स हैं तो अब उनको उसका फॉर्मेट भी नहीं पता, तो वो फॉर्मेट भी यहाँ से देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं हमने बाकायदा डाला है कि किस प्रकार से आप इसमें Argument में इंट्रो डाल सकते हैं, कैसे आपको पॉइंट्स लिखने हैं, ये सभी को हमने अच्छे से कवर किया है। अपार्ट फ्रॉम that report का भी, अगर बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको रिपोर्ट का फॉर्मेट नहीं पता, तो बाकायदा हमने सैंपल दिया है ताकि आप देख सकें, तो ये आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। हमने कोशिश ये की है कि बहुत ही कम पेजेस में, टू थर्टी पेजेस की बुक है, लेकिन एक टू थर्टी पेजेस में जितना बेहतर हम कंटेंट दे सकते हैं हमारे साइड से, वो हमने देने की कोशिश किया। और एक टॉपिक में हमने मल्टी डायमेंशनल अप्रोच को फॉलो किया है, वो अभी हम देखेंगे कैसे। सो, तो आप देख सकते हैं कि हमारी थीम थ्री की जो पहली टॉपिक है बॉर्डर सिक्योरिटी, उसकी मैं थोड़ा सा आपको ग्लिम्स दिखाता हूँ कि किस प्रकार से आपको इसमें कंटेंट देखने के लिए मिलता है। सबसे पहले तो एक बेसिक इंट्रो जो भी आप डाल सकते हैं वो हमने दिया है, ठीक है। फिर बॉड जो आप बेसिक बात बैकग्राउंड में लिखते हैं वो, फिर बॉडी की थोड़ी सी बात, फिर आप देखेंगे सारे जो इश्यूज़ हैं वो जितने डायमेंशन हो सकते हैं, India Pak border, India China border, काफ़ी और बहुत ही शॉर्ट पॉइंट्स रखने की कोशिश की है ताकि आप याद कर सकें। और हमने कोशिश की है बहुत ज़्यादा पॉइंट्स देने की ताकि आप, हमारा स्कोप ये है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमने सिक्स दिया है तो आप तीन भी याद रखें तो आपका काम चल जाए, यहाँ पे भी सिक्स टू सेवन दिया है तो आपका तीन भी याद रहे तो आपका काम चल जाए। आप देखें गवर्नमेंट स्कीम्स भी हमने जितने एक ऐसे में होने चाहिए, आप दो से तीन ज़्यादा से ज़्यादा कोट करेंगे, हमने सात आठ तक यहाँ देने की कोशिश की है जहाँ पर रिक्वायर्ड है, ताकि कंटेंट आपको कम ना हो। फिर आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, ठीक है, ये आपको कंटेंट दिखेगा। काफ़ी हमने डिटेल में यहाँ पर कवर करने की कोशिश की। आप देखेंगे गवर्नमेंट एक्शंस जो हैं आप देख सकते हैं काफ़ी सारे हमने सिक्स अराउंड दिए हैं। इसके अलावा role of technology in border management, then way forward, ठीक है, एंड then एक बहुत बेहतर कंक्लूजन। अब इसमें देखिए इंपॉर्टेंट बात क्या है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, हमारा कोशिश ये है कि हम ये नहीं चाहते कि सिर्फ आप ये ये टॉपिक है तो आप इसे याद कर लें या मगअप कर लें और सिर्फ इसी टॉपिक के ऑन एंड अराउंड अगर आता है तो आप लिखें, नहीं, इसके अगर मान लेते हैं कि थोड़ा सा वाइड जाके भी अगर आए तो भी आप लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर ये डायरेक्ट टॉपिक आ जाए बॉर्डर सिक्योरिटी या बॉर्डर मैनेजमेंट, तो, तो आपके पास कंटेंट आपको साफ दिख गया। इसके अलावा फॉर एग्जांपल ऐसे, क्योंकि आपने देखा होगा थोड़ा वो डीप जाते हैं, तो अगर वो पूछते हैं role of technology in border management, तो आपको दिखेगा कि role of technology in border management का भी आपको कंटेंट इतना मिल जाएगा कि आप आसानी से यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको कंटेंट देखने के लिए मिल जाएगा जो कि आप स्पेसिफिकली अगर रोल ऑफ टेक्नोलॉजी इन बॉर्डर मैनेजमेंट आ जाए तो भी आप लिख सकते हैं। सेम मैनर में अगर फॉर एग्जांपल एक और टॉपिक इसी से मैं लिंक करके पूछ लूँ, स्मार्ट बॉर्डर मैनेजमेंट पे आ जाए तो भी इसमें आपको कंटेंट देखने के लिए मिल जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दैट जो इश्यूज़ हैं स्पेसिफिकली अगर आ जाए इंडिया पाक बॉर्डर पे क्या इशू है तो भी आपके पास कंटेंट है, इंडिया चाइना बॉर्डर पे क्या इशूज़ हैं वो भी कंटेंट है, इंडिया नेपाल बॉर्डर पे क्या इश्यूज़ हैं वो भी कंटेंट है। और यहाँ तक कि इसके अलावा भी आप जा सकते हैं, बस ये है कि आपको उसका अप्रोच आना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल इंटरनल सिक्योरिटी से जब आएंगे तो आप यहाँ से काफ़ी सारे जो हैं पॉइंट्स यहाँ पर उठा सकते हैं जो आप जनरल अगर कुछ आ जाए तो भी आप लिख सकते हैं। और सेम मैनर में वे फॉरवर्ड से भी आप काफ़ी ऐसे पॉइंट्स हैं जो आप ले सकते हैं जो कि आप डिफरेंट एसेज में यूज़ कर सकते हैं। तो आपको दिखेगा कि एक टॉपिक की मदद से अगर आप ये एक टॉपिक कवर करते हैं जो कि हमने टू एंड हाफ पेजेस में कवर किया है, आप ईजीली फोर टू फाइव topics जो हैं इसके ऑन एंड अराउंड आएंगी तो वो आप आराम से टैकल कर लेंगे। तो हमारा फोकस यही है कि एक टॉपिक में मल्टी डायमेंशनल अप्रोच रखी जा सके और साथ साथ मल्टी डायमेंशनल के अलावा जो टॉपिक्स हैं वो अगर डिफरेंट एस्पेक्ट में भी आए तो भी आप इसको अच्छे से टैकल कर पाएँ। तो वो हमने इसमें फोकस किया है। हर टॉपिक के साथ आपको इसी तरह से दिखेगा। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक और टॉपिक इंटरनेशनल रिलेशन से दिखाता हूँ। For example this is the international relation की थीम है हमारी। तो देखिए फर्स्ट ही हमारा टॉपिक है India Sri Lanka relation in present light, ठीक है। तो ये बेसिक बात है, ठीक है, जो प्रेसिडेंट ने कही थी, प्रेसिडेंट ऑफ श्रीलंका, ये आप डाल सकते हैं। बाकी ये है, फिर ये reason of economic and political crisis, पहले मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या इसमें, फिर मैं बात करूँगा, फिर इम्पैक्ट, फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं अपॉर्चुनिटीज़ फॉर इंडिया, ठीक है, फिर यहाँ पर India help to Sri Lanka, then way forward and then conclusion, ठीक है, ये हो गया। तो इंडिया श्रीलंका पे आता है तो अब इसमें देखेंगे काफ़ी अलग अलग डायमेंशन पे भी अगर इंडिया श्रीलंका पे आएगा तो भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, इंडिया की एक अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती है, इंडिया ने क्या हेल्प किया, ये सारी चीज़ें, ये तो हो गई। इसके अलावा फॉर एग्जांपल, जैसे वैसे तो ये इशू थोड़ी पुरानी हो चुकी है, for example region of economic and political crisis in Sri Lanka, अब इस पर अगर एक रिपोर्ट आ जाए तो आपको दिखेगा कि इसी में आपको इतना कंटेंट मिल जाएगा जो कि आप आसानी से एक रिपोर्ट आता है तो आप रिपोर्ट भी यहाँ से लिख सकते हैं। ये हमारी ऑब्जेक्टिव है, बिकॉज अगर आप देखेंगे जब इंडिया श्रीलंका पे आएगा तो आप इसे सिर्फ बैकग्राउंड में यूज़ करेंगे जो कि three to four lines max to max आप यूज़ कर सकते हैं, बट फिर भी हमने इसमें एडिशनल कंटेंट दिया है। वाई? क्योंकि अगर रिपोर्ट भी आ जाए, फॉर एग्जाम्पल रिपोर्ट भी आ जाए श्रीलंकन इकोनॉमिक या पॉलिटिकल क्राइसिस पे, तो आपके पास कंटेंट होना चाहिए। हर टॉपिक में जितना हो सकता था हमने कोशिश ये की है कि एक टॉपिक में आपको डिफरेंट काफ़ी सारे टॉपिक्स का कंटेंट मिले और आपकी एक बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो किसी भी एक टॉपिक पे, ताकि अगर एक टॉपिक आपने कवर किया है तो उसके ऑन अराउंड कितने भी टॉपिक्स आ जाएं वो आप लिख पाएँ, ठीक है। बाकी आपको इंट्रो, बॉडी, कंक्लूजन ये तो आता है, लेकिन ये सारी चीज़ें डिपेंड करेंगी आपके एप्लीकेशन पे, आप कितना बेहतर ब्रेनस्टॉर्म कर सकते हैं और कितना बेहतर आपने एप्लीकेशन डेवलप की है यूज़ करने की, तो उस पर चीज़ें ज़्यादा डिपेंड करेंगी।
एट लास्ट मैं आपको थोड़ा सा एक रिपोर्ट दिखा देता हूँ। फॉर एग्जांपल ये है पूछ टेरर अटैक, तो इसमें जो भी डिटेल्स हो सकती हैं वो ये आपको यूज़ नहीं करना है, ठीक है, ये सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए हमने दिया है। बाकी ये सारे उससे रिलेटेड है। काफ़ी ज़्यादा हम कंटेंट दिए हैं, हर टॉपिक में आप देखेंगे इतना ज़्यादा कंटेंट है कि उसके ऑन एंड अराउंड भी चीज़ें आएंगी तो आप आसानी से लिख पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने के लिए इसमें मिल जाती हैं, ठीक है। तो I hope जो बुक है वो मैंने आपको कम्प्लीटली दिखा दिया है, ठीक है। बाकी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं किसी प्रकार की अगर आपको डाउट है तो टेलीग्राम पे, that is incredible Abhishek ten पे, ठीक है। एंड इसके अलावा फॉर एग्जांपल आप दिल्ली में हैं या फिर मैंने सारे के एड्रेस डाल दिए हैं, दिल्ली, इलाहाबाद दैट इज़ प्रयागराज या फिर इंदौर, इनमें से किसी भी प्लेस पे हैं तो आप इसका paper back that is hard copy में आप ले सकते हैं, ठीक है। आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगी एड्रेस, तो टेलीग्राम आप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, दैट इज़ एस डिफेंस, ठीक है, वहाँ पर आपको एड्रेस मिल जाएगा। बाकी आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात जो लास्ट में आपको बताना चाहता हूँ कि जो भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो इसका पेपर बैक परचेस करेंगे वो प्लीज़ हमें कांटेक्ट करें at this same I D that is incredible Abhishek ten, यहाँ पर ज़रूर कांटेक्ट करें बिकॉज करंट अपडेट्स आपको मिल जाएंगे वहाँ पर, ठीक है। बाकी अगर कोई डाउट होता है तो आप बता सकते हैं। बाकी अपने फीडबैक्स ज़रूर हमारे साथ शेयर करें। बाकी आपको ये बुक कैसी लगी आप बता सकते हैं, ठीक है। कोई इंप्रूवमेंट है तो वो भी बता सकते हैं, हम इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो I hope this video help you a lot. मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you and have a nice day friends.